मुंबई हिंदुस्तान का दिल और हिंदुस्तान के इस दिल ने आज तक कई बार से हैं इसकी शुरुआत हुई थी 1993 सीरियल बॉम ब्लास्ट से फिर 2002 बस ब्लास्ट, 2006 ट्रेन ब्लास्ट और 2008 टाज 26 ग्यार मगर मुंबई पर उनका सबसे बड़ा वार अब भी होना बकी था और इस वार को रोकने की जिम्मेदारी थी मुंबई अंटी टेर्रिस्म स्कॉर्ट के एक ही उताकी मुंबई पुलिस पासपोर्ट पे रिलिजन देकर गोली नहीं चलाती क्रिमिनल रिकॉर्ड देख कर ठोक दियो है अब बीन चॉट हमारी इंटेलिजन्स के हसाब से तुम्हारी तरह 40 लोग और हैं जो लशकर के स्लीपर सेल बन कर हिंदुस्तान में सालों से रह रहे हैं अभी उनका वक्त आया नहीं जब वक्त आएगा तुम्हें उन्हें ढूनने की जरूरत नहीं पड़ेगी तुझे ढून लिया तेरे बाकी साथियों को भी ढून लेंगे 93 में एक टन आरडी एक्स आया था जिसमें से सिफ चारसो किलो इस्तमाल हुआ और पूरा मुंबई हिल गया 600 किलो आज भी कहीं दफन है हिंदुस्तान ने मेरी किसमत बदली अब मैं हिंदुस्तान की किसमत बददूगा मेरे बच्चे पीवी अब वो को सिंदा चला दिया उन लोगोंने हम आनता हूं कि तुम्हारे साथ जो कुछ भी हुआ वो गलत था लेकिन तुमने भी तो सेकड़ो मासुमों की जाने ले ली उसका क्या रुख जाए जेहन में और भी पुनीस आफिसेस अपना काम कर रहे हैं लेकिन कोई भी ड्यूटी के लिए अपनी बच्चे की जान खत्रे में नहीं डालता सूरिया वो लोग कब आएंगे ये में नहीं जानता पर वो आएंगे ज़रूर इस बार आएंगे ना तो देख लेंगे सालों को क्या करें सर शिवगर चलें ये काम एक ही कमी न कर सकता है इधर अलग लेवल का धनली चल रहा है सर ये लोग साथ गाड़ी में बॉम फिट की हैं जिस कोली से तू मरेगा उसके ओपर आईसा बड़े में लिखाओंगा मेड इन इंडिया अथा पबली को मालू है कौन आने वाला है तेरे को नहीं मालू गाड़ी ऐसा हमेशा घुमा की क्यों आता है और तू हर बार हेलिकॉप्टर पर क्यों लटकता है किसका ज्यादा बड़ा है एंट्री कोई फरक नहीं पड़ता है चलो अभी आप जानते हैं कोन है नाइम खान तीस साल इमानदारी से पुलिस के डूटी किया है इन्होंने और अब इनका बेटा अबास हमारे आंटी टेररिजम स्कॉड का एक होनार आफिसर है ये है हिंदुस्तान के मुसल्मान अयाप बुल्स्टान